Hello everyone, good evening, नमस्कार। एग्रीकल्चर Adda247 में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो मेरा नाम है डॉक्टर मीनाक्षी राठी और हम आज यहाँ बात करने आए हैं फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया। आप सभी लोग जानते हैं फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया यानी कि FCI ने नोटिफिकेशन आउट किया है। आप लोगों के लिए काफ़ी ढेर सारी वैकेंसीज आ रही है। तो भैया हमारा फर्ज बनता है कि हम आपको बताएं क्या आपको पढ़ना है और कहाँ से आपको पढ़ना है, राइट। तो आ, सबसे पहले तो वैकेंसीज की बात करते हैं। लगभग लगभग जो है आपकी 2500 वैकेंसीज आई हैं AGT 3, यानी कि आपकी काफ़ी सारे स्कोप्स हैं, काफ़ी सारी वैकेंसीज आ रही है। AG 3 करके आपकी वैकेंसी का नाम है और of course food corporation of India से है। तो सिंपल सी बात है कि ये आपकी गवर्नमेंट uh, uh, जो है फर्म है, तो आपकी नौकरी भी गवर्नमेंट होने वाली है, है ना। तो चलिए आज हम इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में जानेंगे। आपका एग्जाम कितने चरण में होगा, कैसे होगा, क्या कुछ उसका सिलेबस रहेगा, तो वो आज की जो है वीडियो में हम जानेंगे। FCI की क्या-क्या एग्जाम पैटर्न रहेगा आपका AG3 के लिए। AG3 के लिए पोस्ट का नाम जरूर ध्यान दीजिएगा, कहीं किसी और पोस्ट के लिए भरने जाए और आप यहाँ तो आ, उससे पहले एक और बात यह है कि कौन-कौन इस एग्जाम को भर सकता है। तो अगर आपने बीएससी एग्रीकल्चर किया है, बीएससी बॉटनी किया है, बीएससी जूलॉजी किया है, माइक्रोबायोलॉजी किया है, फूड साइंस किया है, तो आप इस पोस्ट को भर सकते हैं। तो सभी के लिए बहुत अच्छा मौका है। 2500 वैकेंसीज हैं। फटाफट से जैसे ही आप लोगों की जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन आए उसके बाद आप लोगों को फॉर्म भर देना है। नोटिफिकेशन तो बेसिकली आ चुका है, जैसे ही फॉर्म फिलिंग डेट शुरू हो आपको फॉर्म फिल कर देना है। लास्ट डेट का वेट बिल्कुल नहीं करना है। तो आपके जो आ, हम बात करें एग्जाम पैटर्न की, तो आपका एग्जाम जो है दो फेजेस में होगा, दो चरणों में होगा। पहले फेज में आपसे English, numerical ability and reasoning पूछी जाएगी। तो पहले चरण में आपसे 30 क्वेश्चन इंग्लिश के पूछे जाएंगे, न्यूमेरिकल एबिलिटी से आपके 35 क्वेश्चंस आएंगे, रीजनिंग से आपके 35 क्वेश्चन आएंगे। हर क्वेश्चन एक नंबर का होगा, 1 मार्क ईच, यानी कि 30 नंबर की इंग्लिश, 35 नंबर का आपका मैथ्स, न्यूमेरिकल एबिलिटी एंड 35 नंबर की आपकी रीजनिंग आएगी। तो ये आपका फेज फर्स्ट की बात हो रही है। जो बच्चे इस फेज फर्स्ट में क्वालिफाई करेंगे वो फेज टू में एंटर करेंगे। तो इसके लिए आपको जो है तीस, सेवेंटी प्लस थर्टी, हंड्रेड क्वेश्चंस के लिए आपको 60 मिनट्स मिलेंगे अटेम्प्ट करने के लिए। तो आपको अपनी एक्यूरेसी के साथ साथ टाइम लिमिट को भी ध्यान में रखना है। हंड्रेड क्वेश्चन के लिए 60 मिनट्स आपको मिलेंगे फेज वन पेपर वन के लिए। जो बच्चे इस पेपर में क्वालिफाई करेंगे वो फेज टू में एंटर करेंगे। फेज टू में आपका फिर से दो पेपर होने हैं, तो आ, ये भी ध्यान देना, आ, आपके फेज टू में दो पेपर होने हैं। पेपर फर्स्ट में आपका क्या आएगा? पेपर फर्स्ट में आपकी इंग्लिश, न्यूमेरिकल एबिलिटी, रीजनिंग के साथ साथ computer knowledge and general awareness भी इंक्लूड की जाएगी। तो फेज टू में केवल वही बच्चे एंटर करेंगे जो फेज वन में जो है क्वालिफाई कर जाएंगे। फेज टू के में भी दो पेपर होंगे, यानी कि टोटल आपके तीन पेपर होंगे। फेज टू में दो पेपर होंगे। फर्स्ट आपका इंग्लिश होगा, फिर न्यूमेरिकल एबिलिटी होगा, रीजनिंग होगा, कंप्यूटर एंड जनरल अवेयरनेस होगा। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चंस यहाँ पर 20 क्वेश्चंस आपके रहेंगे, सॉरी uh, 120 क्वेश्चन नंबर रहेंगे और हर का एक नंबर मिलेगा, यानी कि 120 मार्क्स के रहेंगे। और इसको करने के लिए आपके पास 90 मिनट्स होंगे, यानी कि डेढ़ घंटा होगा। तो 90 मिनट्स में आपको 120 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, जिसमें फिर से आपसे English, numerical, reasoning, computer awareness and general awareness पूछी जाएगी। तो ये आपका पेपर वन का, फेज टू का पेपर वन होगा। जो भी आपके एजी थ्री टेक्निकल में यहाँ करेंगे उनको पेपर टू देना है, लेकिन जो एजी थ्री टेक्निकल से बिलोंग नहीं करते हैं उनके लिए एक ही पेपर होगा फेज टू में। जो आप आ, हमारा एग्रीकल्चर से रिलेटेड आएगा उनको दोनों पेपर देने हैं। अगर आप बायोटेक्नोलॉजी से हैं, बॉटनी से हैं, जूलॉजी से हैं तो आपको दोनों पेपर देने हैं। लेकिन जो एजी टेक्निकल से बिलोंग नहीं करते उनके लिए फेज टू में केवल एक ही पेपर रहेगा। अगर आपने फॉर्म एजी टेक्निकल के अंदर भरा है तो दूसरा पेपर आपका होगा। दूसरे पेपर में क्या होगा? Agriculture, zoology and botany. Agriculture, zoology and botany आपसे पूछी जाएगी, यानी कि बायो और एग्रीकल्चर आपसे पूछा जाएगा। 60 क्वेश्चंस आएंगे, नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहेंगे 60, यानी कि 60 क्वेश्चन आएंगे। 60 क्वेश्चन 120 नंबर के होंगे। जी हाँ, तो आपके जो रिलेवेंट सब्जेक्ट है उसका जो आ, भार होगा वो ज्यादा होगा। 120 नंबर के आपके क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा और आपको ये 60 मिनट्स में अटेम्प्ट करने हैं। 60 questions, 60 minutes, fair enough. वो भी एग्रीकल्चर, बॉटनी एंड जूलॉजी, यानी कि तीनों ही आपके कंसेप्चुअल सब्जेक्ट्स हैं, तो इसमें आपको ढेर सारा टाइम मिल रहा है।
राइट। तो ये आपका जो है 60 क्वेश्चंस रहेंगे, 120 नंबर के रहेंगे और 60 मिनट्स के लिए आपको जो है एग्जाम देना है। अगर आप लोग बायो से नहीं बिलोंग करते हैं तो फिजिक्स और केमिस्ट्री आएगा, लेकिन एग्रीकल्चर इसमें भी आएगा। तो दूसरे पेपर में, ग्रुप टू वाले पेपर में आपका एग्रीकल्चर, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री आएगा। नंबर ऑफ क्वेश्चन वही 60 रहेंगे, 120 नंबर के 60 मिनट्स में आपको अटेम्प्ट करने हैं। तो अब ये कंफ्यूज मत होइएगा मैम ये दो चीजें क्या बता दी हैं। देखिए फेज वन में आपका क्या आएगा, रीजनिंग, न्यूमेरिकल, इंग्लिश। जो फेज वन में क्वालिफाई कर जाएंगे उनका फेज टू आएगा। फेज टू में क्या होगा, दो पेपर होंगे। पहले पेपर में फिर से जो है आपकी English, numerical ability, reasoning, general knowledge, computer awareness, ये पांच सब्जेक्ट आएंगे। यहां से जब आप क्वालिफाई करके निकलेंगे, पेपर टू में आपका एग्रीकल्चर, जूलॉजी, बॉटनी आएगा <coughs> या फिर एग्रीकल्चर, फिजिक्स, केमिस्ट्री आएगा। यानी कि इन दोनों के बीच आपकी चॉइस रहेगी। आप अगर बायो स्टूडेंट हैं तो आप जूलॉजी, बॉटनी से देंगे, फिजिक्स स्टूडेंट्स हैं या मैथ्स स्टूडेंट्स हैं तो आप फिजिक्स और केमिस्ट्री से देंगे। इसमें आपके पास सब्जेक्ट की चॉइस रहेगी, जो सब्जेक्ट आप फिल करेंगे उसी से रिलेटेड आपको एग्जाम देना है। वेटेज आपके रिलेटेड एग्जाम की ज्यादा रहेगी, यानी कि 120 नंबर की रहेगी, हर क्वेश्चन के दो मार्क्स होंगे। यस, नेगेटिव मार्किंग इसमें रहेगी, negative marking will be there, ठीक है। तो नेगेटिव मार्किंग आपकी इसमें रहेगी, फेज टू में भी रहेगी, फेज वन में भी रहेगी। तो ये ध्यान रखिएगा कि ओवर अटेम्प्ट के चक्कर में नहीं पड़ेगा, केवल जो क्वेश्चन आते हैं वही क्वेश्चन करिएगा। चलिए उसके बाद एक बार सिलेबस पर नजर डाल लेते हैं कि मैम आपने सब्जेक्ट तो बता दिया, लेकिन उन सब्जेक्ट्स में से क्या हम लोगों को पढ़ना है। तो रीजनिंग में आपकी वर्बल रीजनिंग रहेगी, साइलोइज्म आएगा, सिटिंग अरेंजमेंट्स आपके आएंगे और DI scheduling, input output, blood relation, direct directions and distances, बहुत uh, जो आपके सिंपल टॉपिक्स हैं वही आपके रीजनिंग में कवर किए जाएंगे। बात करें न्यूमेरिकल एबिलिटी की तो इसमें data interpretation, time work, number series, इन तीनों से आपको ज्यादा क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे। बाकी छोटे मोटे आपको प्रॉफिट लॉस, आपके simple interest, compound interest, problems on age, father इतने के हैं, बच्चे कितने के हैं, तो ये सब क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेगा। उसके बाद बात करें हम कंप्यूटर की। कंप्यूटर में आपको हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स पढ़ के जाना है, basics of hardware and software, shortcut keys आपको याद होने चाहिए, किन किन कीज से क्या क्या होता है।
Basic functionality of MS Office, MS PowerPoint, MS Excel, तो बहुत बेसिक बेसिक ही पूछा जाएगा कंप्यूटर से आपका। आप लोग हिस्ट्री को छोड़ के आपको हार्डवेयर सॉफ्टवेयर सभी पता है, हम सभी लोगों ने आ, स्कूल टाइम में ये सब चीजें पढ़ी है ना, माउस किस लिए काम आता है, कीबोर्ड किस लिए काम आता है, shortcut keys, control plus V से क्या होने वाला है, बस इसी तरीके की बहुत सिंपल सिंपल चीजें आपसे पूछी जाएंगी। केवल हिस्ट्री ऑफ कंप्यूटर्स आपको देख के जाने की जरूरत है। यस बच्चे, आपकी नंबर ऑफ वैकेंसीज जो है FCI के थ्रू आउट कर दी गई है। ढाई हजार वैकेंसी है, दो हजार पांच सौ आपकी वैकेंसीज हैं। पैटर्न बच्चे मैं बता चुकी हूँ, थोड़ा सा पीछे जाके देखिए। और उसके बाद आपकी जो है वैकेंसी तो आ चुकी है, लेकिन फिलिंग डेट नहीं आई है, अभी फॉर्म फिलिंग स्टार्ट नहीं हुआ है। एग्जाम का पैटर्न मैं बता चुकी हूँ, दो फेजेस में आपका एग्जाम होगा। वन फेज में आपकी न्यूमेरिकल एबिलिटी, इंग्लिश और रीजनिंग आएगी। दूसरे फेज में दो पेपर होंगे, एक में आपकी जनरल एबिलिटी चेक की जाएगी, दूसरे में आपके सब्जेक्ट स्पेसिफिक आएंगे, जिसमें एग्रीकल्चर, जूलॉजी, बॉटनी आएगा या फिर एग्रीकल्चर, केमिस्ट्री, फिजिक्स आएगा। ओके, यस बिल्कुल होंगी। अड्डा पर FCI की पूरी क्लासेस होंगी और पूरे सिलेबस आपका जो है अड्डा पर कवर किया जाएगा। बहुत जल्दी हम आप लोगों की क्लासेस लेकर आएंगे, डोंट वरी अबाउट इट. उसके बाद आ, आपके कंप्यूटर में आपके जो ये डेटाबेसेस, नेटवर्किंग, कम्युनिकेशन वगैरह, शॉर्टकट कीज मैंने आपको बोला था, तो ये बेसिक और एब्रीवेशंस आपसे पूछ ली जाती हैं। कंप्यूटर्स में एब्रीवेशन काफ़ी पूछ ली जाती हैं छोटी छोटी, तो उनको भी आपको देख के जाने की ज़रूरत है। उसके बाद बात करेंगे एग्रीकल्चर की, जो हमारा कोर सब्जेक्ट है। तो एग्रीकल्चर में आपको ऑफ कोर्स क्रॉप प्रोडक्शन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चाहे वो हॉर्टिकल्चर क्रॉप्स है, चाहे वो आपकी फील्ड क्रॉप्स हैं। इकोनॉमिक्स से थोड़े बहुत क्वेश्चन आ सकते हैं, क्रॉप प्रोटेक्शन से आएंगे। क्रॉप प्रोटेक्शन में आपकी पैथोलॉजी, एंटोमोलॉजी और निमेटोलॉजी तीनों ही कवर की जाएंगी। पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट से कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं, एग्रीकल्चर एक्सटेंशन से आ सकते हैं। तो बेसिकली जनरल एग्रीकल्चर आपको पूरा पढ़ के जाना है, हर चीज को थोड़ा थोड़ा टच किया हुआ है, यानी कि जनरल एग्रीकल्चर में से कुछ भी पूछा जा सकता है। उसके बाद बॉटनी जूलॉजी में से क्या पढ़ना है, बॉटनी में से आपको सेल बायोलॉजी पढ़नी है, बेसिक बायोकेमिस्ट्री पढ़नी है, लाइफ प्रोसेसेस पढ़ने हैं, रेस्पिरेशन जो है, फोटोसिंथेसिस और ये सब जो लाइफ प्रोसेसेस हैं प्लांट के, वो आपको यहाँ पढ़कर जाने हैं बॉटनी में।
फिजिक्स में आपको मेजरमेंट्स पढ़नी है, बेसिक फिजिक्स पढ़नी है, लाइट और इलेक्ट्रिसिटी पर ज्यादा ध्यान देना है, इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो लाइट और इलेक्ट्रिसिटी वाले चैप्टर्स जो है फिजिक्स के वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। तो of course being like agricultural graduates हम लोगों के लिए थोड़ा डिफिकल्ट हो जाएगा फिजिक्स केमिस्ट्री को पढ़ना, but at the same time जो फिजिक्स से बॉटनी से ग्रेजुएटेड बच्चे हैं, बीएससी कर रहे हैं बॉटनी से, फिजिक्स से, बायोटेक्नोलॉजी से, उनको एग्रीकल्चर पढ़ना भी उतना डिफिकल्ट हो जाएगा। तो साथ साथ सब कुछ लर्न करते हुए चलेंगे। अड्डा पर आपकी सारी क्लासेस लगेंगी, आप धीरे धीरे वही है स्टेप बाय स्टेप सारे सब्जेक्ट को उठाएंगे, पढ़ेंगे तो धीरे धीरे सब सॉल्व हो जाएगा। बहुत ज्यादा टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। ओके, सो ये बच्चे आपके I guess banking level types ही रहेगा आपका, एसएससी लेवल पर नहीं जाएंगे, ठीक है। उसके बाद केमिस्ट्री में आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, दोनों ही केमिस्ट्रीज और केमिकल बॉन्ड्स देखकर जाने हैं। साथ साथ केमिस्ट्री इन डेली लाइफ जो केमिस्ट्री यूज होती है उसके एग्जाम्पल्स जो है आपको करके जाने हैं। जूलॉजी से आपको एनिमल सेल, ऑर्गन सिस्टम्स पढ़ के जाने हैं, हेरिडिटरी एंड वेरिएशन, एनिमल्स के क्लासिफिकेशन एंड माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ये आपको जूलॉजी में कवर करना है। Okay, slow and steady wins the race, yes. तो अभी से प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए, ऐसा मत सोचिए कि फॉर्म की डेट भी नहीं आई है, पढ़ लेंगे कर लेंगे। सब्जेक्ट बहुत ज़्यादा है, उस हिसाब से टाइम की कमी लास्ट में एकदम पड़ेगी, तो अभी से अपनी प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए। अब क्योंकि टाइम है तो सबसे पहले जो आपके वीक पोर्शंस है उनको उठाना शुरू कीजिए। ओके, नोटिफिकेशन बच्चे आपकी uh, जो नंबर ऑफ पोस्ट है, नंबर ऑफ पोस्ट की नोटिफिकेशन आपकी आ चुकी है। नंबर ऑफ पोस्ट रिवील कर चुका है आपका FCI, यानी कि ऑफिशियली जो है वो आ चुकी है, लेकिन एप्लीकेशन की डेट नहीं आई है कि कब से एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज होगा, कब एग्जाम होगा, ये डेट्स आपकी रिवील नहीं हुई है। बट नंबर ऑफ पोस्ट जो है हमारे पास ऑफिशियली FCI दे चुका है, तो हमें एप्लीकेशन का वेट नहीं करना है, हमें अपनी तैयारी शुरू कर देनी है। आ, बच्चे आपके इसमें बहुत सारे टीचर्स जुड़ने वाले हैं, तो I can not promise कि हम कब क्लास शुरू करेंगे, बट ऑफ कोर्स जल्दी से जल्दी करेंगे। ओके, और तब तक आप लोगों की एग्रीकल्चर क्लासेस तो ऑलरेडी चल ही रही हैं, मैथ्स इंग्लिश रीजनिंग की क्लासेस भी आपकी चल रही हैं इफ्को के अंतर्गत, तो आप उन क्लासेस को तो देख ही सकते हैं। उसमें आपके मैथ्स कंप्लीट हो रहा है, रीजनिंग भी हो रही है, इंग्लिश भी हो रही है, एग्रीकल्चर भी हो रही है, आपकी बॉटनी जूलॉजी तो बचती है, बाकी तो आपके ऑलरेडी कवर किए जा रहे हैं इफ्को के अंडर सही, लेकिन कवर किए जा रहे हैं।
ठीक है, तो आपका एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर ही रहेगा, चाहे इफ्को के अंडर हो चाहे FCI के अंडर हो। तो आपकी क्लासेस ऑलरेडी एग्रीकल्चर की तो चल रही हैं। Do come to our sessions. हमारी क्लासेस आपकी आईबीपीएस एएफओ की क्लासेस रैपिड फायर शुरू होता है सुबह नौ बजे से लेकर और आपके दोपहर के बारह बजे तक, बारह बजे से शाम चार बजे तक I think IFFCO की क्लासेस होती हैं, तो वहां पर आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल पर नए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए ताकि आपको हमारी सारी वीडियोस टाइमली मिले, और फटाफट सेशन को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इंफॉर्मेशन पहुंच सके, है ना। तो अब आप लोग सभी लोग पूछ ही रहे हैं मैम क्लासेस कब से शुरू होगी, मैम कहाँ से पढ़ें। तो भैया FCI का आपका बैच जरूर आएगा, फॉर श्योर आएगा। I can not tell you the date but आएगा जरूर। तब तक आप लोगों के लिए महापैक तो है ही, है ना। महापैक में आपको सारी एग्रीकल्चरल क्लासेस मिलेंगी, लाइव क्लासेस मिलेंगी, वीडियो रिकॉर्डेड मिलेंगी, डबल वैलिडिटी इस पर मिल रही है। अब डबल वैलिडिटी का मतलब क्या है, जो आपकी बारह महीने के लिए वैलिडिटी थी, जिन क्लासेस का एक्सेस आपको केवल बारह महीने के लिए मिलता था, अब उन्हीं क्लासेस का एक्सेस आपको दो साल के लिए मिलेगा। बारह प्लस बारह, दो साल के लिए जो भी एग्रीकल्चरल रिलेटेड एग्जाम अभी है या आएंगे पूरे दो साल में, उन सभी का एक्सेस आपको इस महापैक में मिलता है। तो आप FCI की जो तैयारी कर रहे हैं, जैसे ही वो पैकेज आएगा वो भी इस महापैक में इंक्लूड कर दिया जाएगा, उसका भी कंटेंट आपको मिलेगा। लेकिन तब तक आप अपने एग्रीकल्चर को बूस्ट करना चाहते हैं तो आप महापैक तब तक लेके अपनी एग्रीकल्चर क्लासेस यहाँ पर कर सकते हैं। जैसे ही आपका FCI का जो पैकेज है वो रिलीज होगा तो आपको और क्लासेस भी इसमें अलाइंड उसी के साथ मिल जाएगी, अलग से उसको खरीदने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो अभी इसकी डबल वैलिडिटी चली हुई है, यानी कि दो साल के लिए आपको कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, चाहे कोई भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड एग्जाम हो, दो साल के लिए आपको सारी क्लासेस का एक्सेस मिलता है। और क्लासेस के एक्सेस के साथ ऑफकोर्स दो साल तक आप कोई भी प्रिपरेशन कीजिए एग्रीकल्चर रिलेटेड, आपको सारी क्लासेस मिलेंगी, कोई और पैकेज नहीं लेना, कोई और टेस्ट सीरीज नहीं लेनी। इसमें आपको टेस्ट सीरीज भी मिलती है प्रैक्टिस करने के लिए, ई बुक्स भी मिलती हैं, तो सब कुछ एक ही जगह मिल जाता है, बार बार इन्वेस्टमेंट करने की जरूरत नहीं पड़ती है। What is the difference between YouTube classes and Mahapack? तो ऑफ कोर्स बच्चे यूट्यूब में हम आपको जनरली एमसीक्यूज कराते हैं प्रैक्टिस, है ना, लेकिन महापैक में हम आपके कंसेप्ट्स क्लियर करवाते हैं। एमसीक्यूज क्या है, मैंने आपको एक एमसीक्यू करवाया, सेम एमसीक्यू आ गया, आप टिक लगा के आएंगे, मीनाक्षी मैम ने करवाया था। लेकिन जब क्वेश्चन घुमा कर आता है, कंसेप्ट बेस्ड आता है, तो वहां आप लोगों का भट्टा गोल हो जाता है, है ना। तो एग्रीकल्चर महापैक में जो आपकी स्पेशली लाइव क्लासेस हो रही हैं या वीडियो रिकॉर्डेड है, वो आपके कंसेप्ट्स को क्लियर करने के लिए बनाई गई है। हार्ड से हार्ड कंसेप्ट को हम पूरा ट्राई करते हैं कि हम उसको सबसे सिंपल तरीके से आपके सामने पेश करें, ताकि आपका अगर कंसेप्ट एक बार क्लियर हो गया, आपको कहानी समझ आ गई पीछे की, तो एग्जामिनर कितना भी क्वेश्चन घुमा फिरा के दे दे, I am damn sure you can attempt that question. तो ये जज्बा जो है होना बहुत जरूरी है कि सिर्फ शॉर्टकट पर मत जाइए कि मुझे सिर्फ वन लाइनर्स रटने हैं नेमराज सुंडा लेके या फिर एमसीक्यूज अटेम्प्ट करने हैं। कंसेप्ट को क्लियर करेंगे तो वो क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाएंगे जो कोई बच्चा नहीं करता है, और सिलेक्शन उन्हीं क्वेश्चन से होता है। बच्चे पढ़ के सब जाते हैं, जनरल एग्रीकल्चर सब अटेम्प्ट करते हैं, सिलेक्शन उसका होगा जो डिफिकल्ट क्वेश्चन भी अटेम्प्ट करके आता है। ओके, तो only BSc AG no horticulture. अभी तो बच्चे मैंने इसके नोटिफिकेशन में एग्रीकल्चर ही पढ़ा था, बाकी अगर if it is available for BSc horticulture तो मैं आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर रिप्लाई करूंगी। एक बार मैं चेक कर लेती हूँ अगर because मेरे हिसाब से बीएससी एग्रीकल्चर ही वहां पर लिखा हुआ था। बाकी आप बीएससी बॉटनी है, जूलॉजी है, केमिस्ट्री है, फिजिक्स है, बायोटेक्नोलॉजी है, फूड साइंस है, तो भी आप इस एग्जाम को भर सकते हैं। ओके, बताया बच्चे, बहुत सारे ग्रेजुएट्स बच्चे इसको भर सकते हैं। ओके, एलिजिबिलिटी आपकी यही है बच्चे की ग्रेजुएशन आपकी एलिजिबिलिटी पे आपका संदीप सर ने भी एक सेशन लिया है FCI की एलिजिबिलिटी पे, वो सेशन भी आप जो है देख सकते हैं। उसमें डिटेल्ड में उन्होंने सारी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एज लिमिट्स, वो सब कुछ उन्होंने बताया है। यस, बीएससी बायोटेक्नोलॉजी भी वहां पर वैलिड है। तो अगर आप, क्योंकि डबल वैलिडिटी जो है महापैक की वो खत्म हो जाएगी, तो अगर आप लोगों को डबल वैलिडिटी का फायदा उठाना है तो आज के दिन आप उठा सकते हैं। आप एग्रीकल्चर अड्डा 24/7 की साइट पर जा सकते हैं और डबल वैलिडिटी का भरपूर फायदा उठा सकते हैं। आपको केवल ये कोड यूज करना है Y448, चार प्लस चार आठ होते हैं, याद रखिएगा Y448। अगर आप ये कोड यूज करते हैं तो आज के दिन आपको इस पे 77% ऑफ मिल रहा है।
साथ साथ आपको डबल वैलिडिटी मिल रही है, यानी कि दो साल के लिए ये पूरा पैकेज मिलेगा। अब ये मत सोचना कि मैम आज हम ये पैकेज खरीद लेंगे और कल हमें FCI का पैकेज दोबारा खरीदना पड़ेगा, तो ऐसा नहीं है। एग्रीकल्चर से रिलेटेड जितने भी पैकेजेस अड्डा के पास अवेलेबल होंगे उन सभी की क्लासेस का एक्सेस आपके पास होगा अगर आपने महापैक का सब्सक्रिप्शन लिया हुआ है तो। तो आपको दोबारा नहीं खरीदना पड़ेगा। मैम नहीं चाहती हैं कि आप बार-बार अपने माँ-बाप के पैसे बर्बाद करें, इसीलिए मैम ऐसी चीज बता रही हैं जो लॉन्ग टर्म चलेगी। आज के दिन अगर खरीदेंगे दो साल की वैलिडिटी है, दो साल तक किसी भी एग्रीकल्चरल एग्जाम की तैयारी कीजिए। सारी classes, live classes, video classes, आपके टेस्ट सीरीज, ई बुक्स, सभी कुछ आपको यहाँ पर इस पैक में मिल जाता है। Okay, so this is AGM, not AGM बच्चे, this is AG three, this is AG three technical. ठीक है, टेक्निकल में आपके जो है दो एग्जाम आपको देने पड़ेंगे फेज टू में। हालांकि if you are from AG with not technical general की बात करेंगे तो उन्हें केवल एक ही एग्जाम देना होगा। ओके, जिसका थ्योरी पोर्शन में ध्यान होता है वो एग्जाम में कंफ्यूज होते हैं, तो इसका मतलब ये है बच्चे कि आपने कभी अपनी थ्योरी कंसेप्ट्स को क्लियर ही नहीं किया है। अगर आपकी थ्योरी क्लियर होगी, आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे, आपके माइंड में एक पूरी पिक्चर बन गई है कि ये इसकी पिक्चर है, मुझे ये कंसेप्ट क्लियर है, तो एज एन एग्जामिनर मैं कितना भी क्वेश्चन घुमा फिरा के दे दूं, अगर आपका कंसेप्ट क्लियर है तो आप उसको हमेशा बेटर अटेम्प्ट कर पाएंगे। बाकी आप लोगों की इच्छा है, मेरा काम है आप लोगों को गाइड करना, डिसीजन लेना आपका काम है। तो चलती हूँ, आपके एग्जाम पैटर्न और सिलेबस मैंने आज आपको FCI का बताया है, तो अच्छे से अपनी प्रिपरेशन शुरू कीजिएगा। अड्डा के साथ अगर जुड़ना चाहते हैं तो आप लोगों का बहुत तहे दिल से स्वागत है। और आपको किसी भी प्रोडक्ट के लिए अगर ऑफर चाहिए तो आप कोड यूज कर सकते हैं वाई फोर फोर एट, चार प्लस चार इक्वल्स टू आठ। Thank you so much for today's session. फिर मिलते हैं कुछ और नए सेशंस के साथ, तब तक अपना ध्यान रखिएगा, सुरक्षित रहिएगा और पढ़ते रहिएगा।